नमस्कार, कर्नल अजय सी ajayastromoneyguru first global astro finance digital channel से आपसे मुखातिब होता हूँ। आज 20 सितंबर सन 2023। दोस्तों, मसाले पर देश का पहला चैनल है जो लगातार अपडेट और विश्लेषण आप तक प्रस्तुत करता है। दोस्तों, हम वर्तमान ही नहीं भविष्य का भी करते हैं सटीक आकलन। आज के एपिसोड में हम जीरे और धनिया पे बात करेंगे। सबसे पहले तो हम चर्चा कर लेते हैं कि जीरे के भाव आज विदेश के विभिन्न हिस्सों पे क्या रहे। जीरा राजकोट के अंदर यूरोपियन क्वालिटी का जो है 20 किलो का यानी प्रति मन 10,600 से 10,700, सिंगापुर क्वालिटी 10,200 से 10,400 और डिस्कलर जो धनिया है थोड़ा सा हल्का क्वालिटी 9,200 से 9,600 के भाव बताए जा रहे हैं। सुपर क्वालिटी राजकोट में जीरे के भाव 10,400 से 10,600 है। एवरेज भाव देखें तो 9,500 से 10,200 के बीच रहे। मीडियम 10,200 से 10,400 और मंडी में भाव 10,000 से 10,700 रुपये बताए जा रहे हैं प्रति मन। ऊझा से खबर निकल के आ रही है कि ऊझा में इसबगोल इसबगोल के भाव मीडियम क्वालिटी 3,900 से 4,000 रुपये प्रति मन और फॉरेन क्वालिटी इकतालीस सौ पचास से तियालीस सौ पचास और सुपर चौवालीस सौ पचास से से छियालीस सौ पचास के भाव बताए जा रहे हैं। दोस्तों, जीरा ऊंझा के अंदर जो जो गुजरात की के नहीं बल्कि विश्व की सबसे बड़ी ऊंझा जीरा मंडी मानी जाती है, वहाँ पर एक्सपोर्ट क्वालिटी के, के भाव जीरे के 9,500 से 9,700 रुपये प्रति 20 किलो, रफ चालू क्वालिटी 9,400 से 9,600 और एन सी डी एक्स वाला 10,200 से 10,400 के भाव हैं। बेस्ट क्वालिटी 10,600 से 10,800, बॉम्बे बोल्ड 11,800 से 12,300, सिंगापुर 2% 11,800, सिंगापुर 1% 11,850 और सिंगापुर जीरो फाइव परसेंट ग्यारह नौ सौ और यूरोप वन परसेंट बारह बारह हज़ार चार सौ के भाव बताए जा रहे हैं। दोस्तों, खबर निकल के आ रही है कि राजस्थान में कोरिएंडर सीड यानी धनिए के बीज के भाव में मिला जुला रुख देखने को मिल रहा है। कहीं भाव गिर रहे हैं और कहीं स्थिर बताए जा रहे हैं। राजस्थान की मंडियों में आज धनिए के भाव में मिला जुला रुख देखा जा रहा है और राजस्थान की सबसे बड़ी धनिया मंडी के अंदर भाव गिर रहे हैं, जबकि बाकी जगह स्थिर बताए जा रहे हैं। रामगंज मंडी जो कि धनिया की प्रमुख मंडी मानी जाती है, वहाँ पे व्यापारियों से बात करने पर पता लगा कि वहाँ मंडी में 8000 बोरी की आवक बताई जा रही है और ऑफ सीजन के चलते लगभग 3000 बोरी की ही आवक थी पहले। आज रेगुलर दिनों से 5000 बोरी अधिक माल आया, इससे अधिक माल की डिमांड नहीं थी, इसलिए धनिए के भाव गिरे। यानी नॉर्मल 3000 बोरी के मुकाबले आज 8000 बोरी की आवक रही और 5000 बोरी अधिक आने से रामगंज मंडी में धनिए के भाव में कमजोरी दर्ज हुई। पिछले कुछ दिनों से बरसात चल रही थी, इसलिए किसान अपना माल मंडियों में नहीं ला पा रहे थे और जैसे ही बारिश रुकी किसान बड़ी मात्रा में अपना माल लेकर मंडी पहुंच गए और डिमांड नहीं होने से धनिए के भाव के अंदर कुछ गिरावट देखी गई। रामगंज मंडी में 8000 बोरी की आवक रही, एक बोरी लगभग 40 किलो की मानी जाती है।
बादामी क्वालिटी के धनिए के भाव 6400 से 6700 रुपये प्रति क्विंटल और बादामी धनिया बीज के भाव 200 से 100 रुपये प्रति क्विंटल तक गिरने के समाचार मिल रहे हैं। ईगल क्वालिटी के धनिए के भाव 6800 से 7000 रुपये रहे और लगभग ईगल धनिया क्वालिटी के भाव में 300 से 200 रुपये प्रति क्विंटल के भाव गिरे। बारा मंडी राजस्थान की दूसरी बड़ी मंडी मानी जाती है। यहाँ पे 3000 बोरी, तीन हज़ार क्विंटल की आवक के समाचार मिल रहे हैं। यहाँ पर बादामी धनिया क्वालिटी के भाव 6200 से 6700 रुपये प्रति क्विंटल रहे और ईगल के भाव 6700 से 7100 रुपये प्रति क्विंटल रहे। दोस्तों, पिछले कारोबारी दिवस के मुकाबले आज के भाव भी स्थिर रहे। यदि हम व्यापारियों की माने तो राजस्थान की प्रमुख मंडियों में धनिए के भाव बासठ सौ से इकहत्तर सौ रुपये प्रति क्विंटल के भाव रहे, लेकिन रामगंज मंडियों में अचानक से पाँच हज़ार बोरी अधिक आने से उसके भाव जरूर गिरे हैं। तो, तो दोस्तों, Ajayastromoneyguru संभवतः विश्व का पहला astro finance and fundamental analysis के आधारित विश्लेषण देने वाला देश का पहला चैनल है जो आपको लगातार अग्रिम अनुमान देता है। धनिए के ऊपर आपको याद होगा, हमने सबसे पहले आपको तेज़ी की बात कही थी जब पूरा देश धनिए के अंदर डेढ़ से दो गुनी पैदावार की गुजरात और राजस्थान की बात कर रहा था मध्य प्रदेश में। उस वक्त भी हमने कहा था कि धनिए के अंदर गिरावट ज़रूर है, लेकिन इसकी एक्सपोर्ट डिमांड अच्छी होगी और मई जून के अंदर शानदार इसकी एक्सपोर्ट डिमांड देखी गई और 7000 टन से मुकाबले उनतालीस हज़ार टन से अधिक धनिए की एक्सपोर्ट हुआ और बाज़ार में पचपन रुपये का धनिया पिचासी रुपये तक बिका। उसके बाद हमने आपको धनिए के ऊपर भी एक अपडेट दिया था कि अब ऊपरी स्तरों पर सब्सिडी का खेल हो सकता है और वही हुआ। उसके बाद धनिया बुरी तरह से पिटाई खाया। आगे धनिए के अंदर क्या संभावनाएं बन सकती है, जीरे पर आपको याद होगा दोस्तों, हमने 8 जुलाई को जीरा ऊझा मीट के अंदर आपको गिरावट की अग्रिम विश्लेषण दिया था कि अगस्त महीने के मध्य में जीरे के अंदर बड़ी गिरावट हो सकती है। वैसे ही हुआ और ज़बरदस्त गिरावट ऊपरी स्तरों पर जीरे में देखी गई। इलायची जो कि मसालों की रानी के रूप में जानी जाती है, उसके अंदर भी आपको लगभग छः महीने पहले हमने अपडेट दिया था कि इलायची में तेज़ी लग रही है और वो आठ सौ रुपये की इलायची दो हज़ार पाँच सौ रुपये से तक ऊपर की तेज़ी दिखाई दी। याद कीजिए, लगभग एक महीने पहले हमने छोटी इलायची पर आपको अग्रिम विश्लेषण देते हुए कहा था कि छोटी इलायची में अब होगा सांप सीढ़ी का खेल। उसके बाद देखिए लगातार हरी इलायची यानी छोटी इलायची के अंदर गिरावट दर्ज हो रही है। दोस्तों, तेज़ी आने से पहले तेज़ी और मंदी आने से पहले मंदी का विश्लेषण दे, वही विश्लेषण है, अन्यथा नहीं। तेज़ी आने के बाद तेज़ी के कारण और मंदी आने के बाद मंदी के कारण गिराने से कभी व्यापारी को कभी फ़ायदा हुआ नहीं। व्यापार एक चक्रव्यूह समान है। यदि आप समय से निकल गए और समय से आपने एंट्री कर ली तो आप विजेता होंगे, अन्यथा आप वीरता तो ज़रूर दिखाएंगे, लेकिन हर्ष अभिमन्यु का जैसा होगा। दोस्तों याद रखिएगा, व्यापार कमाने में है, खोने में नहीं है और उसके लिए विश्लेषण सबसे महत्वपूर्ण होता है। आप मसाले के व्यापारी हैं, स्टॉकिस्ट हैं, मसाला उद्योग आप, आप चलाते हैं तो हमारी विशेष रिपोर्ट आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। संपर्क करें आज ही। All the very best, good luck, happy trading.